नमस्ते दोस्तों जैसा कि मैंने बोला था कि मैं ट्रेंड लाइन का सेकेंड पार्ट लेके आऊँगा जिसमें ये मैं ये बताने की कोशिश करूँगा कि इन ट्रेंड लाइन्स को हम लोग ट्रेड किस तरीके से करते हैं तो थोड़ा सा बताने की कोशिश करूँगा मैं यहाँ पर एक कोई भी चार्ट खोले टाओं इस माइ फेवरिट ठीक है जब समझने की कोशिश करेंगे तो मैं इसको डे में पहले काम करने की कोशिश करते हूँ और चलिए एक ट्रेंड लाइन डालते हैं अभी डालेंगे तो पता निचे यह आगे क्या होगा थोड़ा सा पीछे जाके वहां से ट्रेंड डालने की कुशिश करेंगे और देखते हैं कि क्या होता है बस तरह इतना काफी है तो इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूं यहां पर देखिए एक बहुती भी सुन्दर सी ट्रेंड लाइन में को यहां पर दिखाई दे रही है अगर मैं इस एंड को इस एंड की तरफ लेके जाऊं तो क्या होता है एक बहुती अच्छी सुन्दर ट्रेंड लाइन यहां पर दिखाई देती है यहां भे सपोर्ट लिया उसके बाद उपर गया फिर यहां सपोर्ट लिया थोड़ा से यहां सपोर्ट लिया लेकिन यहां पे आने के बाद जो कि एक दो तीन चार दो दिन लगा वहां से support ले रहा था और अब देखेंगे support लेने के बाद उसने क्या किया उसने उस trend line को तोड़ दिया trend line तोडने का मतलब है कि जो trend चल रहा था वो trend अभी खतम हो गया है या अभी कोई दूसरा trend आएगा तो अगर हम यहां पे देखें वापस से थोड़ा सा उपर गया और उसके बाद गिरा थोड़ा सा test किया फिर गिरा थोड़ा test किया फिर गिरा कभी भी trend line को तोड़ने के बाद भाव एक बार कोशिश करता है कि वापस वह हो जाए इसको re-test बोलते हैं रिटेस्ट क्या होता है कि कभी भी आपकी जब भी ट्रेंड लाइन टूटेगी तो बहुत बार तो इस तरीके से होता है कि वह सीधा ही यहां से बड़ा कैंडिल बनाए और नीचे चलीजे उस तरीके के ब्रेक आउट या ब्रेक टाउन के उपर मैं बहुत जादा विश्वा आप देखेंगे एक चैनल की तरह भाव जाता है मतलब वही पर रहता है थुड़ा उपर थुड़ा नीचे थुड़ा उपर थुड़ा नीचे पर बहुत ज़्यादा जाता नहीं है उसको बोलते है कॉनस्वाडीशन अगर तेकनिकल टरम्स में बोले जाए तो इस आपर प यूजुली क्या होता है जो टेक्निकल टर्म्स में बोला जाता है कि यहां पे जो बड़े बायर्स या बड़े सेलर्स होते हैं वो अपने पोजिशन को धीरे धीरे क्रियेट करते हैं इस ट्रेंड लाइन की मैं बात करूँ तो यहां पर बहुत प्यार से दो चीज़े देख पाएंगे अगर मैं यहां पर एक यह चैनल दोने की कोशिश करूँ तो यहां पर हुआ क्या यहां पर प्राइस उपर गया नीचे आया उपर गया नीचे आया उपर गया नीचे आया मतलब कि जो हमने पिछली बार जो डिसकस किया था कि हम लोग एक ट्रेंड में ही चल रहे हैं ठीक है लेकिन यहां पर क्या हुआ जो हम लोगों ने ट्रेंड किये लिए लाइन बनाई थी इसने इसको यहां पर तोड़ दिया तोड़ने के बाद कभी भ उपर गया यहां पर हो क्या रहे हैं धिसकली कंसलिड़ेशन जब एक ट्रेंड हमारे पास बन जाता है और उस ट्रेंड से कभी भाव को नीचे गिरना है यहां को ऊपर आना है मिलते हैं और सेम तरीके से जैसे ही इसने ट्रेंड लाइन को तोड़ दिये यहां पर आप यहां पर एक्चुली होता है कि यहां पर रिटेलर फस्त है अगर किसी बंदी ने या किसी ट्रेडर ने नोवाइस ट्रेडर ने यहां पर कभी सेल किया होगा कि अच्छा ठीक है मेरा ट्रंड लाइन टूड़ गया अब मैं यहां से इसको बेज देखता हूं अगर बेचा के पास गया पास गया यहां पर रिटेलर डड़ जाते है इतनी केंडल में तो रिटेलर डड़ जाते है वह सोचते है कि यहां बेरी ट्रंड लाइन गलत थी और आप भाव इस पर वापस आएगा नहीं और इस ने बहुत ही चालाकी के साथ अगर आप देखे तो ज़ादा तर रिटीलर्स होंगे उन्होंने अपना इसल कहा रखा होगा इस केंडिल का जो हाई है वो है 1614.45 1614 अगर आप इस वाली केंडिल का हाई देखे तो 1614.90 और इसका हाई देखे तो हाई आया है 1617.55 तो यहाँ पर क्या हुए यहाँ पर जिस जिस ने यहाँ से शॉर्ट किया होगा इन दिनों अपना लॉंग का पोजिशन बनाया होगा वहाँ पर उपर गया उन सब का एसल खाया और उसके बाद नीचे गिर गया तो अगर यहां पे कोई intelligent बंदा बैठा हुआ है तो उसने कितना book किया होगा या जिसने इसको देख के किया होगा आप देखें जिसने यहां पे किया है उसने अच्छा खासा downtrend में भी 7% book कर लिया 7% बहुत छूटा नहीं होता है अगर आप इसको तो अगर आपके पास एक lot है future का 7% अगर आपने लिया है तो that is very nice ठीक है हुआ क्या वापस एक और test हुआ क्योंकि consolidation zone था consolidation में ज़्यादा नीचे नहीं गया वापस उपर गया लेकिन वापस उपर जाने के बाद अगर आप देखे तो यह ट्रेंड ही तो बहुत दूर हो गया तो यह खतम हो गया बट इसने यह चैनल को नहीं तोड़ा वापस नीचे आया ठीक है वापस कितना नीचे आया अगर मैं देखने की कोशिश करो तो अगर यह मेरा चैनल है तो भी कम से कम नहीं भी तो 10% और नीचे आया इस चैनल से तो इस तरीके से आप किसी ट्रेंड के उपर पोजिशनल में बना सकते है यूज या इंटरडे में भी होता है हम लोग इंटरडे के भी एक दो और जानने की कुशिश करेंगे चुट अगर करके देखते हैं कुछ और अगर हमें यहां पर मिलते हैं तो अगर देखिए एक और ट्रेंड लाइन में यहां पर बना सकता हूं अगर अगर अच्छा बनेंगे भी यह बहुत अच्छी नहीं बन रही है क्योंकि यहां पर इसका लोग मैच नहीं कर बारों में कितनी कुशिश करने के बाद भी अगर ऐसा कुछ बनाओ जबर जस्ती नहीं बनाना अगर आप इस ट्रेंड में हैं तो जैसे ही ट्रेंड लाइन टूटे निकल जाहिए यहां पर देखें यह बहुत अच्छा एक और यहां पर बसुझे दिखा यह करके दिखा बहुत प्यारा सा एक चोटा सा अप्टरंड चल रहा था अप्टरंड जैसे ही टूटा यह केंडिल ने यहां पर री टैस्ट भी नहीं किया तोड़ा सा यहां पर बना एक चोटा सा प्राइस एक्षिन बना इसको इंसाइट केंडिल का प्राइस एक्षिन बोलते हैं मैं कोशिश करूंगा आगे के लेसेंस में उसको भी कोशिश करूंगा कि कवर करूं बद बहुत प्यारा सा बना यहां पर अगर मैं ट्रेंड लाइन्स में आप जरूरी नहीं है कि वो टूठने का ही आप में लेने का ही मक्सद से यहां पर आए आप क्या कर सकते कि अगर आप किसी trend में है तो अब वो trade को exit करने के लिए भी trend line का use कर सकते हैं तो देखते हैं अभी और बनेंगे यहाँ बहुत प्यारा सा बना था यह एक दो तीन चार चार के बाद जैसे यह तूटा यहाँ से यह नीचे चला गया तो अच्छा कासा कितना थुड़ा यहां बहुत यहां भी अच्छा मिले जाएगा यहां पर ट्रेंड लाइन टूटी आपने यहां पर भी लिया है तो आपको अरूंड दस परसेंट डाउन मूब आपको यहां पर मिल गया सोचिए अगर आपके पास future का एक lot है या options का एक lot है तो कितना अच्छा है यहां पर आप ले सकते थे तो this is the power of trend line हमेशा काम करता है ज्यादा तर काम करता है जिसकी जितनी अच्छी trend line होगी उतना अच्छा उसको trade मिलेगा जो चित्ती बट एकी चीज में कोई समझ में आती है जवरजस्ति की trend line ना बनाए यह अलाकि ऐसा कुछ बन रहा है बट यह जवरजस्ति का ही है क्योंकि यहां पर आप देखे तो बहुत अच्छी तरीके से मैं नहीं मिला पा रहा हूँ आपे बट एक मुटा मुटी देखा जाए तो हाँ एक यहां पर uptrend था जो यहां पर आके कहीं पर खत्म हुआ है ओके एक और यहां पर यह देख लिएते हैं मैं इसके थोड़ा सा और में करने का कोशिश करता हूँ हां गया था हाँ यह वाला लिए यहां पर प्यारा सा यहां पर एक बार यहां पर सपोर्ट लिया दो बार यहां पर लिया तीसरी बार यहां पर लिया उसके बार यह क्या शुरू हुआ है इसके बारे में मैं आपको बताने की कोशिश कह रहा था, यह चीज बहुत important है, इसको कहते हैं consolidation, कभी भी दो चीज आप देखिए, कभी भी आप breakdown और breakup के उपर कभी भी लेते हैं, जहां पर उपर की तरफ तुठते हैं, यह चीज बहुत ज़रूरी होती है, इसको बूलते हैं consolidation, यह देखिए, यहां पर consolidate हुए है, consolidate का मतलब है price एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आट, नो, दस, दस दिन तक price एक बहुत ही छोटी सी range के अंदर, उपर नीचे, उपर नीचे हो तरह, अला कि यहां पर थोड़ा और इसको देना चाहिए था, नहीं दिया, तो दो चीज देखिए, कभी भी अगर आप अपना trade लेना चाहते हैं, तो make sure कि consolidation वो तो बहुत यह अच्छा है, अगर मैं यह trend line को भी यहां पर देखूं, तो इसको अगर मैं छोटा period बनाता हूँ, कि रुपजा मेरे भाई, यहां पर भी, consolidation before trend line तोड़ना, एक दिन, दो दिन, तीन, चार, चार दिन का consolidate किया उसने जबी वो trend line को तोड़ा, और चार दिन के बाद, trend line तोड़ने के बाद, अगर हम लोग price action पर गाम करते हैं, तो चार दिन के consolidation के बाद, शायद scandal के उपर हम लोग अपना trade लेते हैं, इसने क्या किया, इस यह निकलने के बाद, इसने वापस इस trend line को test किया, जो retailers दो-चार रह गए थे, कि भीया, हम तो अकेले उपर जाएंगे, आपको तो हम पैसे देंगे नहीं, retailers को, तो क्या किया है, यहाँ पर वह वापस इसने जब नीचे की तरफ आया, यह trend line को touch किया, तो वह कुछ एक retailers थे, यहाँ से अगर पीछे अगर आप देखा जाए, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे चे, पांच, यह पांच, यह पांच दिनों जितने भी लोगों ने यहाँ पर बाय किया होगा, यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पांच, इसने लो लगा के अल्वोस सब को कोशिश किया निकालने का, उसके बाद वह बोले कि भाईया, यह profit तो हम अकेले लेंगे, घर लेके जाएंगे, तो यहाँ पर यह जैसे ही, रिटेस्ट होगा, यह रिटेस्ट होने के बाद वापस से उपर गया, हाला कि मेरे ख्याल से, जो मैं सिस्टम फॉलो करता हूँ, उसके हिसाब से कम profit है, बर ठीक है, सी, एक होता है profit, एक होता है loss, कम ज्यादा ठीक है, चलता है, यह जो मेरा price action है, यह जितने time में बनेगा, उसके उपर भी आप अपना decide कर सकते हो कि आपको कितने दिन का, आप कितना aim कर सकते हो profit यहाँ पर, जैसे कि अगर मैं आपको यहाँ पर दिखा हूँ, अगर date range ले, तो मैं मानतों यहाँ से यह चालू हुआ, और literally 69 days, ओके, तो इसन तो 70 दिन में मेरा जो system है, वो यह बूलते है कि अगर यह 70 दिन का consolidation था, तो मुझे कम से कम 10-15% तो मेरे को मिलना चाहिए था, This is what, you know, I have a system, probably उसको कभी next उसका है, और discuss करेंगे कि कितना time अगर मेरा setup बना है, तो मुझे कितना तक देने का वो रखते है, इसने कम दिया है, मैं मानतों कि 10-12 और 10-15 के बीच में कम से कम इसको देना चाहिए, बर ठीक है, अगर आपने यह cash में भी उठा है, अगर आपन अगर आपने यह जिस दिन यह हुआ और इसका हाई तो आपको चौधा दिन के अंदर आपको 8% मिल गए, या 9% मिल गए, लोग 6-6 महीने वेट करते हैं, 8%, 10%, 12%, 20% के लिए, अच्छा खास है, डीसेंट है, अगर आपको 8% मिल गए, या 9% मिल गए, लोग 6-6 महीने वेट कर अला कि उतना अच्छा नहीं है, जितना मैं expect कर रहा था, बढ़ टीक है, बहुत ज्यादा बुरा नहीं है, यहां पर आए, recent देखते हैं, अभी क्या चल रहा है, अभी मैं क्या expect कर सकता हूं यहां पर, मैं यहां पर expect कर रहा हूं कि एक, इस तरीके की trend lane, अभी से थोड़ा की कोशिश करता हूं, और यहां पर मिलाने की कोशिश करता हूं, तो अच्छी है trend line, थोड़ी सी अच्छी है, ठीक है, यहां पर शुरू हुआ यह downward trend यहां पर शुरू हुआ, यहां से वापस आया, फिर यहां पर थोड़ा test किया, इसके आसपास गया, फिर निकला, फिर test क करने का कोशिश किया फिर गया ठेस्ट करने का कोशिश किया अगर अभी आप यहां पे देखें तोु हूआ क्या है जैसे यहां पे मैं इंट कंडिल को माण के चल सकते हो ये candles को जहां पर वो टच करने की कोशिश कर रहा है ये चोटा सा यहां पर एक मेरा consolidation सा लग रहा है मिरको चोटा सा यहां पर consolidation हो रहा है अभी क्या मैं क्या expect कर सकता हूँ रिलाइंस के अंदर ये भी अच्छा खासा ये भी consolidation ही मान सकते है क्योंकि यहां पर price बहुत ज़्यादा तो गया नहीं है यह यह यहां पर यह ठीक है तो यह भी बहुत ज़्यादा price यहां पर गया नहीं है मैं इसको मैं अगर कोई अगर काम करता हूँ और बास उतना कितने दिन का consolidation है यह है यह है यहां से अगर यह consolidation यहां से ट्रेंड लाइन अगर शुरू हुआ है तो मेरा setup बना इस दिन 154 days 154 days में अगर consolidate हुआ है यह one sorry not consolidate अगर वो trend line की length अगर 154 days है तो मेरे setup के हिसाब से इसे कम से कम भी तो 15% तक तो देना चाहिए 154 days 154 हां नहीं इसको देना चाहिए 30% के उपर और कितने टाइम में देना चाहिए 3-5 मेने के अंदर ओके यहां पर अगर इस पर कोई तरीके का इसका setup है हाँ अभी दो तरीके हैं यहां से आगे कैसे move करेगा या तो यह stock वापस आके यह trend line को एक बार test करेगा या फिर यहां से ही उपर चला जाएगा उपर क्यूं यहां से चला जाएगा क्योंकि यहां पर यह अच्छा खासा consolidate हो गया है बट एक तोड़ा सा हाला कि इस candle दे कोशिश किया था यह पिछले consolidation लो को तोड़ने का एक बार अगर वो लो तोड़ देगा तो फिर यहां से भी वापस जा सकते हो क्या रहा है यहां पर यहां पर बड़े लोग शायद इसके stock के अंदर आने की कोशिश कर रहे है रिटेलर्स को निकालने के लि हां दूसरा विचार इसमें क्या हो सकते है कि अगर यह consolidation हाई को तोड़ देता है अगर यह यहीं से निकल जाते है अगर आप एक और देखें यहां पर तो एक और छोटी सी जो छोटा सा trend अभी शुरू है वो यह है यह है इस तरीके से मैं यहां पर इसको बना सकता हूं यह यह trend line अभी है धूरी है क्योंकि हमें इस पर कितने touch मिल रहे हैं दो एक touch, दो touch, तीन touch तीन touch है ठीक है तो इसमें इस्तिति क्या बन रही है कि हो सकता है कि यह इस trend line को respect करें यहां तक नीचे आए और यहां तक नीचे आए और यहां पर कहीं पर या तो अगर यह top तोड़ता है तो शायद मैं इसके इंदर long हो जाऊंगा अगर यह top नहीं प्यार से कहीं तो आए और touch करके फिर निकल जाए तो इस तरीके का view रहता है इसके उपर कुछ और चीज़े हैं जो मैं देखता हूं मतलब कि अगर मैं छे महीने के लिए इसके अगर मैं बोलता हूं कि अगर यह 154 डियस का चलीडेशन है तो जो मेरा अगरी तरेंड लाइन यह सेट अप अगर यह सेट आप पिरिएड यह नो डेट सो दिन के आसपास का है तो मैं यह मानता हूं कि मुझे अगर मैं यहाँ पर ट्रेड लूँगा तो मैं कम से कम यहां पे देखोंगा 20% और वो व needing trade रहेगा कम से कम तीन महीन का तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ और यह लगाने की कोशिष करूं कि अगर मैं यहाँ पे long जाओगा मैं यहाँ पे long जाने के अगर कोशिष करता हू으면 मेरा stop loss रहाईगा somewhere around यहाँ पे हम Iron कि कि कह जुकी आधा नहीं करते हैं किसे किति हम दिखूंगा देखूंगा तीन से भाइन है तो यह मैं आप से शुरो करता हूं 21 नवंबर से तो यह नवंबर है तो दिसमबर नोटा मोटा मार्ग ऑप मार्च्च के इस टाइम तक मार्च के किस बाइस तक मैं देखता हूं कि यहां पे तो इस कुछ इस तरीके का यह ट्रेड बनेगा लेकिन अब जब मैं अपना पैसा इसके उपर लगाँगा तो मैं कोशिश करूँगा कि इसमें और कुछ ऐसी चीज़े देख लू कि मुझे कन्फर्म कर दे कि यह एक मैं उसके लिए क्या करता हूंै कॉम एक दौकर कज एक दौकर आuh मैं इसको जो काफी है इस सेटएप के लिए में जो बता हूंगा वह ब्ले में लेकिन इसको मैं दूसरी तरीके से तरीके से लेए तो सबूस्य के रहेगा अप शबाठार है अब सब को पता रहां आप दूसरी लगाँगा मैं दोसो की और इसको मैं कर दूँगा थोड़ा सा ब्लैक तो कभी भी मैं तीन महीने कर ट्रेड लूँगा तो मैं सरफ इतना इंशूर करता हूँ कि जो मेरी दोसो की मुविंग एवरेज है वो 21 डेस की मुविंग एवरेज के नीचे रहे अगर आपको मुविंग एवरेज के बारे में नहीं पता है तो हम लोग एक और वीडियो इसके उपर बना सकते हैं कि यह क्या है और कैसे काम करते हैं अभी के लिए यह दो नीच टो डी डिसकवर सम्थिंग लाइक यह तो सबसे चोटा वो रहता है बट अनिवेज अभी यह ट्रेड सैटप के लिए जो मैं यहां पर बताने की कोशिश कर रहा हूं वो यह कोशिश कर रहा हूं कि यह बहुत अच्छा सेटप बनता है और अग अच्छी बात है कि 21 ने इसको काटा भी है और 21 इसके नीचे भी है मैं कोशिश करता हूं कि long किसी भी स्टॉक में जाऊं तो वो अपने 200 यह में के at least उपर ट्रेड कर रहा हूं 200 यह में के नीचे में मानता हूं कि मेरा स्टॉक थोड़ा नेगेटिव हो जाता है एनर्जी थोड़ी कम हो जाती है तो अगर वो 200 के उपर ट्रेड कर रहा है मैं long में जाने के कुशिश करता हूं 21 डेस के भी उपर है तो फिर बहुत अच्छा है फिर तो मैं उसमें मतलब फिर में को एक और positive वो मिल जाता है यह तरीका है ट्रेंड लाइन को ट्रेड करने का इसका एक part 3 भी बनाने की जुरूवत है क्योंकि मैं आपको बताया नहीं कि मेरा setup किस तरीके से काम करता है अगर मैं ट्रेंड लाइन के उपर यह लेता हूं और दूसरी चीज जो इसमें मुझे बताने थी वो यह बताने थ को आप देख सकते हैं कभी भी कोई भी breakout होगा और अगर वह सच्ची का breakout होगा और वहां से continue करेगा हमेशा जो volume आती है वह बहुत ज्यादा आती है अगर आप यहां पर देखेंगे तो यह जो volume थी यह breakout volume नहीं है क्योंकि breakout volume क्या होती है सबसे उपर हो नहीं चीए मैं मोटा सबसे ज़्यादा इसको touch किया है एक exception को छोड़ दो कम से कम इतना तो volume मिरको इतना तो volume मिरको यहां पर चाहिए था जब यह तोड़ रहा था इसको वह यह अभी volume यहां पर थोड़ा सा उपर नीची रहेगा consolidate रहेगा यहां पर बट एक बड़ जब यह trade चलना चालोगा तो यह मेरा view है इस तरीके से आप अगर कोई ऐसा trend line का breakout देखते हैं जहां पर volume बहुत आई हो एक मित्र ने share किया था अगर मैं दिखा पाऊंट तो आपको शायद अभी नहीं है मेरे पास बट अगर आप यहां पर देखें मतलब इस दिन यह वाले दिन जिस दिन इसको breakout किया है और वहां पर जो volume है बहुत बड़ा बन गया है तो most of the cases में वह breakout एक सफल breakout होता है हमेशा कोई भी breakout अगर consolidation के होने जैसे यह consolidate होने के बाद हो रहा है तो बहुत chances है कि वह अच्छा आपको return दे सकते है यूजली कई लिबर क्या होता है कि अगर वो दे देगा तो बहुत अच्छी बात था आगर नहीं देगा तो भी अगर यह breakout होने के बात भी अगर consolidate कर रहा है उसके बाद भी देगा तो भी अच कुछ परिशानी हो आप काम कीजिए थोड़ी मैनत करने पड़ती है यह ट्रेंड लाइन्स देखने के लिए आप मैनत करेंगे आपको भी आ जाएगा कोई इसमें ऐसा बहुत बड़ी बात नहीं है मैं तो यह मानता हूं सरफ प्रैक्टिस का खेल होता है आप प्रैक्टिस कर होगा कि इसको जो भी आपके वरीज उसको अटेंड करने का या आपको थोड़ा हेल्प करने का बाकी हो सके तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए थोड़ा प्रोच सहन बढ़ते हैं आज के लिए इतना ही धन्यवाद